बॉलिवूर एक्ट्र विकी कोशल और केटरीना केल्फ अपने प्यार को फानिली शादित की मुकाम तक पहुचा रहे हैं खबर है कि केटरीना और विकी दोनों ही दिसंबर के महीने में राजस्थान के सेवई माधोपूर शहर में एक आलेशान महल में रॉल तरीके से शादि करेंगे ये किला करीब 700 साल पुराना है केटरीना की चाहत है कि वो महराने की तरह दुलहन बनकर और राजशाही अंदाज में अपनी शादी करें बता दे कि केटरीना के एक खुआप को पूरा करने में जुट चुके हैं विकी कोशल दोनों अपनी शादी को लेकर भली ही अभिशान्त है ना तो अभी तक केटरीना ने अपने शादी पर चिप्पी तोड़ी है और ना ही विकी कोशल ने खबरों की माने तो डिरेक्टर कबीर खान और मिनी माथुर के मुंबई के घर में दिवाली के दो दिन दोनों ने सगाई कर ली थी और इस दोरान सिर्फ परिवार के सदसे ही मौजू थे इसी के साथ अब करने वाले हैं खुला सा यहां पर कैटरीना और विकी की शादी कर आएगा ऐसे में सेलिब्रिटी जोतिश्रे बातचीत की गई और उनकी भविश्यवानी में कई सारी दिल्चस्प बाते सामने आए जोतिश अचारे के अनुसार केटरीना और विकी काफी प्राइवेट लाइफ जीना पसंद करेंगे वह अपने अफेर और शादी की कवर से दूर रखते हैं फिलहाल केटरीना और विकी डीडे को लेकर काफी जादा कयास को कयासों में चल रहे हैं विबीट दरसल विकी और केटरीना अपनी वेडिंग शादी को लेकर काफी जादा कयासों को लेकर चल रहे हैं बता दे की जोतिश अचारे ने एस्ट्रलोजर ने कैटरीना की शादिशुता जिंदिकी के बारे में बताया है कि कैटरीना कैफ अपने महनत के दम पर इस मुकाम पर पहुंची है वो काम को लेकर काफ़ी जादा फोकस्ट है शादी के बाद इनका फोकस्ट विक्की और नई फैमिली पर शिफ्ट हो जाएगा जोटिश ने ये भी कहा कि कैटरीना अपनी मैरिज लाइफ को इंजॉई करने के लिए फिल्मी दुनिया से थोड़ी दूरी बना सकती है वो कम प्रोजेक्ट लेना शुरू कर सकती है वहीं दूसरी तरह विक्की कोर्शल के स्टारडम काफी ज़दा बढ़ जाएगा के 12 दिसंबर तक चलेगा कपल सवाई माधवपोर के चोद का बरवाड़ा के सिक्सेंस बरवाड़ा फोर्ट होटल में नई सिंदेजी की शुरुबात करेगा नेक्स्ट नाइम लाइफ की डिपोर्ट